स्वयाबिन के भाव में सुनामी आखिर क्या है कारण और आने वाले नए सिजन में भी रहेगी क्या स्वयाबिन के भाव में बढ़ोतरी सारी जानकरी जानेंगे इस वीडियो में साथ यो मेरा नाम भी जान लेजिए मेरा नाम है शिवराज और आप देख रहे ठाकूट टेक्नोलोजी यूटूब चैनल साथ यो वीडियो को कर दीजे लाइक और चैनल को कर दीजे सस्क्राइब स्वयविन के भाव में सुनामी आखिर क्या है कारण जानकारों की माने तो करोना महामारी के दोराण स्वयविन से बने उत्पाज जैसे सोया दूत, दलिया, बिस्कीट, पनीर की मांग ज़्यादा बढ़ गई है और नतिजन आप सिजन में स्वयविन के भाव में इतनी तेजी दिख रही है फिलाल इन भावों का किसानों को कोई फाइदा नहीं मिल रहा पर हाँ नए सिजन में 6000 रुपे से कम भाव पर स्वयविन बिकना मुश्किल है ऐसा जानकारों का मानना है पिछले साल 4000 से 4500 रुपे ये प्रतिकुंटल सिजन की शुरुआत में बीकी थी स्वयविन स्वयविन के भाव बढ़ने के दो प्रमुक कारण है नमबर एक नेपाल से सोया तेल की आवक गटी नमबर दो डी ओसी की मांगने बढ़ाए भाव कोरोना की पहली लहर के दोरान नेपाल से सोया तेल की आवक बढ़ गई थी इसका कारण यह बताय जा रहा है कि नेपाल में सोया तेल पर ड्यूटी नहीं लगती भरतमान में नेपाल के सोया तेल की आवक में कंई आई ये इसी का लाफ इश्टाग वाले उटा रहे हैं इस पर सरकार का नियंत्र नहीं होना भी बावों में वरोत्री का एक कारण माना जा रहा है नमबर दो की बात करते हैं डियोसी की मांग ने भी स्याविन के बाव बढ़ाए हैं इसके अलावा स्याविन से बने उत्वात की मांग ज़्यादा बढ़ गई है उमिद करता हूँ साथ कि आपको जानकार यह अच्छी लगी होगी इस सम्मंदित आपका कोई भी कोश्चन हो तो आप कमेंट बोक्स में करिए इस सम्मंदित में अगला वीडियो लेकर आऊँगा उमिद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को सस्क्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को हमारे अन्य किसान सातियों में ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर कीजिए